सरपंचों की सरकार के साथ सहमति नहीं बनी है। सत्रह मार्च को विधानसभा का घेराव करने की अब बात कर रहे हैं सरपंच। Khabrain Abhi Tak के संवाददाता मेरे सहयोगी इस वक्त वहां पर मौजूद हैं, बसंत और आरती। सरपंच उनके साथ में है, क्या कुछ कह रहे हैं सरपंच, सीधे आपको सुनवाएंगे। जी आरती।
बिल्कुल नासिर, मैं और बसंत यहाँ पहुंचे हैं ग्राउंड जीरो से पल पल की अपडेट देने के लिए, क्योंकि अब देखिए सरपंचों की जिस तरह से सहमति नहीं बन पाई है उसके बाद अब आगे की रणनीति पर इन्होंने विचार किया है और ये तय कर चुके हैं कि अब ये आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। और बसंत, हम इसी को लेकर अब जानकारी भी इनसे हासिल करने का प्रयास करेंगे।
बिल्कुल
आज उम्मीद थी कि बातचीत से हल निकलेगा, लेकिन निकल नहीं पाया।
जी बिल्कुल आरती, जैसा कि हमने देखा कि कल रात को भी ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक जो है बातचीत चली थी हरियाणा सरकार के साथ, लेकिन कुछ मांगे ऐसी थी नासिर जी जिन पर सहमति नहीं बन पाई थी। लेकिन उसके बाद आज सुबह भी दस से ग्यारह बजे का वक्त दिया गया सरपंच एसोसिएशन को, लेकिन बैठक नहीं हो पाई, सीएम करनाल के लिए निकल गए थे। उसके बाद आज शाम को चार बजे ये जो बैठक है वो रही थी, लेकिन उसके बाद कई मांगे ऐसी हैं जिन पर सहमति नहीं बन पाई है।
जी। सरपंचों से जी जी जी।
हमारे साथ सरपंच एसोसिएशन के सचिव मौजूद हैं, प्रदेश सचिव हैं हमारे साथ, उनसे बातचीत करेंगे और साथ ही प्रदेश प्रवक्ता हरियाणा सरपंच एसोसिएशन के हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे।
और बिल्कुल
जी आप
बिल्कुल, तो चलिए सबसे पहले हम प्रवक्ता जी से ही जान लेते हैं। अच्छा रफीक हथौड़ी जी, लगातार हमने ये देखा कि संघर्ष किया गया, बाकायदा प्रदर्शन का रास्ता भी अपनाया गया और उसके बाद बहुत उम्मीद थी आज की बैठक से, उम्मीदें पूरी होती नजर नहीं आई है, अब क्या रास्ता अपनाएंगे?
धन्यवाद आरती जी, सब बिल्कुल निश्चित तौर पे आप ठीक कह रहे हो कि हमें उम्मीद थी, काफ़ी उम्मीद थी हमें, पॉजिटिव मूड में हम कल आए थे, पूरी सरपंच एसोसिएशन पॉजिटिव मूड में आई थी कि किसी भी तरीके से, और हम जब कल मुलाकात की हमने सीएम साहब से, हमें उनसे भी मिलकर के ऐसा लगा कि बिल्कुल पॉजिटिव माइंड के अंदर हमसे बात करने का काम कर रहे हैं और निश्चित तौर पर हमारी मांगों को मानने का काम करेंगे और ग्रामीण देहात के अंदर जो रुका हुआ विकास है उसको गति देने का काम करेंगे। हम इस मूड में माइंड में आए थे लेकर के। बाकी हालात जब देखे, कल बहुत अच्छा हमारी वार्ता रही, एक एक बिंदु पे विस्तार से हमारी चर्चा हुई।
अच्छा देखिए, यही यही सबसे बड़ी बात है कि कल अगर पॉजिटिव बातचीत रही तो आज फिर हल क्यों नहीं निकला, कहाँ पेच फंस रहा है, कौन सी बड़ी बात है बताइए, जनता भी जानना चाहती है, दर्शक भी जानना चाहते हैं, इतना गतिरोध है, कौन से मुद्दे पर बात बन नहीं पा रही?
दरअसल आज जो ग्रामीण आंचल के अंदर विकास रुका हुआ है, जिस चीज़ को लेकर के एक बाउंडेशन लगाई जा रही है, चाहे अटेंडिंग का मामला है, चाहे राइट टू रिकॉल का मामला है, चाहे एसईआर का मामला है, चाहे वो ग्रामीण देहात के अंदर जो काम हो रहे हैं E-Tendring से, वो जर्जर व्यवस्था के अंदर पड़े हुए हैं, E-Tendring के काम आज तक रुके हुए हैं, पेंडिंग पड़े हुए हैं, उनके उन बिंदुओं पे सब पे बात हुई, चाहे परिवार पहचान पत्र के ऊपर बात हुई, बीपीएल के ऊपर बात हुई, सारी बिंदुओं पे बात हुई, सहमति नहीं बन पाई, सरकार किसी भी बात को लेने के लिए तैयार नहीं।
जी अच्छा देखिए, ई, E-Tendring का आपने जिक्र किया और शुरू से E-Tendring का बसंत हमने देखा विरोध हो भी रहा है।
बिल्कुल
E-Tendring में बात ही की जा रही थी कि 50 लाख तक की पैसे ऐसे कर दिए जाए कि वो विकास पर सीधे खर्च हो, E-Tendring से उसे बाहर रखा जाए।
जी।
यहाँ सहमति नहीं बन रही है, क्या सरकार एक दो कदम आगे बढ़ना चाहती है, क्या थोड़ी बहुत इस राशि को बढ़ाने पर विचार हुआ?
दरअसल आरती जी, सबसे बड़ी बात तो यह है कि सरकार जनप्रतिनिधियों पर, इलेक्टेड बॉडी के ऊपर विश्वास क्यों नहीं कर रही? मध्य प्रदेश के अंदर उन्हीं की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। पंद्रह लाख पहले उन लोगों की पावरें थी, पंचायत जनप्रतिनिधि के पास में पंद्रह लाख की पावरें थी, दस लाख बढ़ाकर ऑफिशियल ऑर्डर जारी हो चुका है, पच्चीस लाख उनकी पावरें कर दी। मैंने मैंने मुख्यमंत्री जी से कहा कि मुख्यमंत्री जी मध्य प्रदेश के उन सारे अधिकारों को धरातल हरियाणा प्रदेश के अंदर लागू करने का काम करें, वहां भी आपकी सरकार है और इस प्रदेश में भी आपकी सरकार है। बड़ी शिद्दत के साथ और मेहनत के साथ में, बड़े जुनून के साथ हरियाणा प्रदेश के अंदर हमने भारतीय जनता पार्टी को चुनकर भेजने का काम किया था। सिर्फ इस पर्पज से किया था कि इस ग्रामीण सिस्टम को, जो पंचायत सिस्टम है, उस सिस्टम को मजबूत करने का काम।
चलिए, पर्पस, पर्पस अब आपको लग रहा है, पर्पस लग रहा है पूरा नहीं हो पा रहा।
जी,
बसंत क्या पूछ रहे थे आप?
ठीक है रफी जी, मेरा सवाल आपसे, जैसा कि आज चार बजे वार्ता होनी थी लेकिन हो नहीं पाई, सहमति बननी थी लेकिन बन नहीं पाई। सरपंच ये कह रहे हैं कि E-Tendring को या खत्म किया जाए या फिर जो सीमा है उसे 50 लाख के पार किया जाए, उसके बाद E-Tendring आप लागू कर दीजिए। लेकिन सरकार ये कह रही है कि एक बार तो हम इसे लागू करेंगे, बाद में अगर तकनीकी कोई खामी होगी तो देखा जाएगा। इसे किस तरह से देख रहे हैं आप?
सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने पहले जो E-Tendring लागू कर रखी है, जो पहले और एजेंसियां E-Tendring के माध्यम से काम कर रही हैं ग्रामीण आंचल के अंदर, उनकी व्यवस्था देखो जाकर के, जो जर्जर व्यवस्था के अंदर पड़े हुए हैं। हम ग्रामीण आंचल के उस विकास को नहीं रोक सकते किसी कीमत पर भी, जिस शिद्दत के साथ ग्रामीण के आंचल के लोगों ने हमें चुन के भेजने का काम किया है कि एक सरपंच के काम में और E-Tendring के काम में जमीन और आसमान का अंतर है।
जी, तो हमारे साथ यहाँ पर प्रदेश के जो प्रवक्ता हैं हमारे साथ, वो प्रदेश सचिव माफ कीजिएगा, हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उनसे भी बातचीत करेंगे। देखिए, अब E-Tendring को लेकर सरकार भी अपना सख्त रवैया अपनाती नजर आई है कि हम एक बार तो E-Tendring को लागू करेंगे, बाद में अगर इसमें कोई तकनीकी खामी होती है तो बाद में देखा जाएगा। लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में विकास रुका हुआ है, इसे किस तरीके से देख रहे हैं आप?
हम सरकार से कल मुख्यमंत्री जी को हमने काफ़ी प्रयास करा, हमने धरातल पर उनको काफ़ी समझाने का काम किया। सरकार अपने चुने हुए प्रतिनिधियों पर विश्वास नहीं कर रही और एक ठेकेदार पर विश्वास कर रही है।
जी
हमने उनको बताया ठेकेदार फिर भी एक अपना इनकम ऑफ सोर्स के बिजनेस करता है और ये आपने चुने हुए प्रतिनिधि, आप इन पे क्यों विश्वास नहीं कर रहे? वही प्रणाली सेम टू सेम उनके ऊपर है, लागू है। उनके एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, जिनकी जुडिशन है, जिनकी मॉनिटरिंग है, वही सरपंच के ऊपर है, वही ठेकेदार के ऊपर है। लेकिन सरकार पता नहीं क्या हट लेके बैठी है कि अपने सरपंचों पर विश्वास नहीं कर रही और ठेकेदार पर विश्वास जता रही है। ये बिल्कुल हम कतई हम इस चीज़ से सहमत नहीं है। हम ग्रामीण आंचल को ऐसे बर्बाद नहीं होने देंगे। हम जो क्योंकि ठेकेदार कहाँ से गुणवत्ता लाएगा, गाँव में जो भी विकास कार्य होंगे उनमें गुणवत्ता नहीं आएगी और वे थोड़े दिन बाद उनका रिजल्ट आप देखते देख सकते हो। पिछले दो साल में आप किसी भी गांव में जाओ, E-Tendring के माध्यम से जो भी काम हुए हैं और एक सरपंच ने उससे पंद्रह साल पहले जो काम कराए हैं उनका कंपैरिजन करो। हमने सीएम साहब से काफ़ी समझाया था और उन्होंने हमको कल एक आश्वासन दिया था। एक काफ़ी पॉजिटिव वे में वो गए थे कि मैं अपनी ऑफिसर लॉबी से धरातल से अपनी पूरी रिपोर्ट लूँगा और कल आपको खुशखबरी देना काम करेंगे। जो हम सारा दिन आज वेट करते रहे, हमें इस तरीके से शाम को निराशा करके घर भेजने का काम करे सरकार ने।
चलिए जी
ठीक है, कल तो कम से कम साढ़े सवा ग्यारह बजे तक बातचीत रही थी। कल सरपंचों की तरफ से भी ये कहा गया, बाद में आज भी कहा गया कि एक सकारात्मक वार्ता हुई है, लेकिन आज पैच कहां फंसता नजर आया? आज भी जो सहमति बननी थी मुख्य मांगी टेंडरिंग को लेकर, वो बनती नजर नहीं आई है।
जो E-Tendring भी एक हमारा मुद्दा है, लेकिन हमारे मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा था तिहत्तरवें संशोधन की जो ग्यारहवीं सूची के उनतीस जो पूर्ण अधिकार हैं जो ग्राम पंचायतों को मिलने चाहिए, जो अदर स्टेटों में लागू भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो क्यों ना जो सेंटर ने जो स्कीम लागू कर रखी है, जो ग्राम पंचायतों को अधिकार दे रखी है, वो राज्य सरकार यहाँ हरियाणा में क्यों लागू नहीं कर रही?
ठीक
मध्य प्रदेश चले जाओ, गोवा चले जाओ, केरला चले जाओ,
ठीक है
जी।
बहुत से ऐसे स्टेट है, राजस्थान चले जाओ, जो हमारे साथी लगते स्टेट हैं, उन्होंने वो लागू कर रखी है और उनका एक रिजल्ट बहुत अच्छा धरातल पे एक ग्राम जो सभा है वो एक अच्छे तरीके से होती है, सरपंच अपने गांव में अच्छे से विकास कर पा रहा है, हर गुणवत्ता के साथ विकास कार्य हो रहे हैं, तो सरकार पता नहीं क्यों विश्वास नहीं कर रही।
हम्म। ठीक है।
जी बिल्कुल। और बसंत आप बात करते रहेगा। इस वक्त की बड़ी खबर चंडीगढ़ से सरपंच एसोसिएशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, सरकार के साथ E-Tendring पर नहीं बनी सहमति, मुख्य मांगों पर नहीं बनी सहमति। 17 मार्च को विधानसभा का घेराव करने का ऐलान किया है सरपंचों ने। हमारी किसी मांग पर सहमति नहीं बनी, ग्राम पंचायतों को स्वतंत्र अधिकार चाहिए, सरपंचों का यह कहना है। एक अहम खबर इस वक्त की।
हमारी कल शाम को भी मीटिंग हुई थी, आज भी वार्ता चली। हमारी किसी प्रकार की कोई सहमति नहीं बनी है। हमारा जो गांव देहात बचाओ आंदोलन है वो हमारा एज इट इज जारी रह, रहेगा। और आपके माध्यम से मैं मेरे साथियों को, सभी सरपंच साथियों को एक, अ, बात कहना चाहता हूं कि अपना जो कल करनाल का था सीएम हाउस का घेराव था 11 मार्च का, वो हम यहाँ रहे, हमारी तैयारी नहीं हुई, उसको हम स्थगित करते हैं और अपने आंदोलन को जारी रखते हुए हम 17 मार्च को, 17 तारीख को विधानसभा का घेराव करेंगे। उस दिन विधानसभा सत्र भी है। अपने अपने गांव देहात बचाओ आंदोलन में सभी सरपंच साथियों से निवेदन है कि कोई साथी प्रस्ताव ना दो, अपने अपने गांव बचाने के लिए अपनी 17 तारीख की तैयारी में जुटो और अपने अपने गांव बचाने का काम करें। सभी बातों, लेकिन जो मेन हमारे राइट टू रिकॉल है, E-Tendring वगैरह, उन पर हमारी कोई सहमति नहीं बनी। मेन, मेन मुद्दे हमारे राइट टू रिकॉल और E-Tendring प्रणाली है, उन पर हमारी कोई सहमति नहीं बनी है।